बलात्कार के आरोपी को दिल्ली हाई कोर्ट ने किया बरी। एक महिला अपने भाई को खाना देने गई, जब वो वापस नहीं आई तो उस महिला का बेटा उसको ढूंढते हुए उस फ्लैट पर गया तो पाया उसकी मां बेहोश थी, जिसके बाद महिला को हॉस्पिटल ले जाया गया, परंतु महिला ने बलात्कार के संबंध में कोई जानकारी नहीं दी। परंतु घर आने पर महिला ने यह कहते हुए एफआईआर दर्ज करवाई कि उसका बलात्कार किया गया है। परंतु कोर्ट ने महिला की गवाही के दौरान पाया कि उसने अपने बयानों को बार बार बदला, घटना के संबंध में भी विरोधाभासी बयान दिए और इस केस में साइंटिफिक एविडेंस की भी कमी थी। कोर्ट ने कहा महिला के बयान पुलिस इन्वेस्टिगेशन से भी मेल नहीं खाते हैं। कोर्ट ने कहा बेशक सिर्फ महिला की एविडेंस पर्याप्त है आरोपी को सजा देने के लिए, परंतु यह जरूरी है पीड़िता के बयान ट्रस्टवर्दी और रिलायबल हो। परंतु इस केस में पीड़िता के बयान ना तो ट्रस्टवर्दी है और न ही रिलायबल। इसके अलावा कोई मेडिकल एविडेंस भी नहीं है, जिस कारण आरोपी को बलात्कार के केस से बरी कर दिया गया। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।